नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही है। जैसे कि आपको पता है कि हम यूपी ट्रिपल एस सी से जुड़े हुए अपडेट समय समय पर आपके लिए लेकर आते हैं और उन्हीं अपडेट में आज हम बात करने वाले हैं यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा जेई वैकेंसी 2018 के ऊपर, जहां पर बहुत सारे स्टूडेंट्स को फेरबदल देखने को मिला इस वैकेंसी में, क्योंकि परीक्षा की गई, फिर री एग्ज़ाम हो दोबारा किए गए और उसके साथ साथ आंसर की और रिवाइज आंसर की को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट को जो है बहुत सारे धरना प्रदर्शन करने पड़े और कोविड की शिकार भी भर्ती हो गई थी। और इसी बीच अब कुछ आपके लिए एक बड़ा अपडेट आपके सामने आता है और वह अपडेट क्या है कि आपकी जो वैकेंसी थी वह थी चौदह सौ सत्तर और उन चौदह सौ सत्तर वैकेंसी का डीवी समापन हो गया था और डीवी को समाप्त हुए काफ़ी समय हो चुका था, परंतु रिजल्ट को लेकर कोई भी अपडेट नहीं था। तो हम बताने वाले हैं कि रिजल्ट का क्या अपडेट हुआ है, क्योंकि आयोग में इसके रिजल्ट को लेकर क्या बात चल रही है, सारी बातों को हम एक साथ ही बताएंगे कि देरी क्यों की गई है और रिजल्ट किस प्रकार से और कब तक आने वाला है और क्या होगा इस अपडेट का फाइनली, जिससे कि आपको यहाँ से पता चलेगा कि रिजल्ट कब तक आ जाएगा और इसमें रिजल्ट में देरी क्यों की गई है। सभी बातों पर हम बात करने वाले हैं। तो देखते हैं क्या है कि कुल पद है हमारे चौदह सौ सत्तर, ठीक है। और इसका आवेदन देखिए, थोड़ा सा याद कराना पड़ेगा आपको कि वैकेंसी बहुत पुरानी है, कुछ लोग तो इस वैकेंसी को फॉर्म डालकर भी भूल गए थे, ठीक है, परंतु याद कौन रख रहे हैं जिनका अभी रिजल्ट आना बाकी है, ठीक है। तो ये इस वैकेंसी का जो अंतिम डेट था वो क्या था, तीस ग्यारह दो हज़ार अट्ठारह था। डीवी के लिए रिजल्ट जो आया परीक्षा का वो आया था छः आठ दो हज़ार तेईस को, और डीवी के लिए एडमिट कार्ड जो आए वह आए आपके दस आठ दो हज़ार तेईस को। अब हम बात करते हैं डीवी के लिए जो कैंडिडेट थे, यानी कि डीवी प्रक्रिया के लिए जो कैंडिडेट थे वो कितने थे, यानी कि शॉर्ट लिस्टिंग जो किया गया वो कितने कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया था। तो ये भी थोड़ा सा हमको जो है आपको बताना है कि कुछ बच्चों को यहाँ भी ये भी पता नहीं है कि कितने बच्चों को डीवी के लिए शॉर्ट लिस्ट किया गया था। तो शॉर्ट लिस्ट किया गया था पैंतालीस सौ अड़सठ बच्चों को जो है शॉर्ट लिस्ट किया गया था, जिनका डीवी 22 अगस्त 2023 से 13 सितंबर 2023 तक चला और दो पालियों में इसका डीवी कराया गया था। अब आती है बात कि रिजल्ट कब तक, क्योंकि अभी तो काफ़ी लंबे समय से रिजल्ट की चर्चा नहीं चल रही थी, क्योंकि सितंबर तेरह बहुत टाइम हो चुका है, और रिजल्ट में देरी क्यों है। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, कुछ बातें आप समझोगे। यहाँ पर अभी पहला जो रिजल्ट है सबसे पहले वो किसका आएगा, वो आएगा यूपी लेखपाल। किसका आने वाला है, यूपी लेखपाल का।
ठीक है भाई, सबसे पहले आने वाला रिजल्ट यूपी लेखपाल का, ठीक है। उसके बाद में आपका जो रिजल्ट आएगा वो आएगा A S O, A S O का रिजल्ट आएगा और तीसरे नंबर पर जो आपका रिजल्ट आएगा वह आएगा जेई का। ये बात थोड़ी याद रखनी है। और ये रिजल्ट कब तक आ जाएगा हम ये भी बताने वाले हैं आपको। देखिए, लेखपाल के रिजल्ट को आपको बता दिया गया था कि एक महीने का एक्सटेंशन ले लिया गया है, जिसके तीन दिन हो चुके हैं, सत्ताईस दिन अभी बाकी हैं। एक महीने का एक्सटेंशन लिया गया है, तीन दिन हो चुके हैं, सत्ताईस दिन अभी इस रिजल्ट के आने के बाकी हैं। फिर उसी एक ही सप्ताह में एएसओ का रिजल्ट आ जाएगा। तो ऐसा मान के चलिए एक माह पाँच दिन यहाँ से हो जाएंगे और अगले नेक्स्ट वीक में जो है आपका जेई का रिजल्ट आएगा। यानी कि ये रिजल्ट आपका पैंतालीस से चालीस दिन, चालीस से पैंतालीस दिन इन्हीं बीच के में आपका रिजल्ट आ जाएगा। अब इस रिजल्ट पर क्या है, आपको जो वेट करना है वो कब तक करना है मैं आपको बताता हूँ। आपको फरवरी, फरवरी फर्स्ट वीक, आपको जो फरवरी फर्स्ट वीक है आपको उस वीक में आ, अपने रिजल्ट को देखना है और इसी वीक में आपका जो है रिजल्ट आ जाएगा। एक बात और बता रहे हैं हम, जिन बच्चों को अभी तक नहीं पता कि रिजल्ट में देरी क्यों हुई है, उसका कारण बना है लेखपाल रिजल्ट का एक माह का एक्सटेंशन। तो पहले ये रिजल्ट आएगा यूपी लेखपाल, उसके बाद में एएसओ का रिजल्ट आएगा। नौ सौ चार वैकेंसी यहाँ भी थी, इनका भी डीबी कराकर रोक दिया गया है, इनका भी डीबी कराकर रोक दिया गया है, ठीक है। और आपका डीबी पहले से ही हो चुका था, ठीक है, आपका डीबी सितंबर में हो गया है, तो आपको भी रिजल्ट रोका है क्योंकि एएसओ के बाद आपका डीबी हुआ था, क्योंकि इनका मई में डीबी हो गया था एएसओ वाले का। तो अभी आपका जो है रिजल्ट पहले एएसओ का रिजल्ट आएगा, उसी के बाद में आपका रिजल्ट आने वाला है। अब एक महीने का अगर एक्सटेंशन नहीं होता तो आपका रिजल्ट नहीं रुकता ये, और लगभग ऐसा देखते कि दिसंबर के लास्ट वीक में आ जाता लेखपाल का रिजल्ट इकतीस दिसंबर तक, और उसके बाद आपका दस जनवरी तक आपका एएसओ का रिजल्ट आ जाता, और दस या बारह जनवरी एक दो दिन बाद ही आपका जेई का रिजल्ट आ जाता, क्योंकि यहाँ रिजल्ट में कोई देरी नहीं है, बस देरी है लेखपाल में, ठीक है। इसी बीच में एक और खेल हुआ है mukhya sevika के लिए। mukhya sevika, इसमें भी क्या हुआ है कि काफ़ी लंबी बड़ी वैकेंसी है, प्लस तीन हज़ार वैकेंसी है अप्रोक्सली इसमें, ऐसा मान के चलिए। तो यहाँ पर भी क्या ले लिया है, स्टे ले लिया गया है, स्टे ऑर्डर आ गया है इसका भी, अभी भर्ती पर स्टे लिया, दो तीन हेयरिंग होंगी और इसके बाद ये स्टे भी हट जाएगा जब ये भर्ती प्रक्रिया होगी। परंतु इसका रिजल्ट कब आएगा, इसका रिजल्ट जेई के बाद आएगा। इसका जो रिजल्ट आएगा mukhya sevika का वो कब आएगा, वो आएगा तुम्हारे रिजल्ट के बाद, जेई के रिजल्ट के बाद, ठीक है। एक भर्ती बहुत लंबे समय से रुकी पड़ रही है, वीडियो वैकेंसी, उसका रिजल्ट भी पेंडिंग है, समझिए ना, उसका रिजल्ट भी पेंडिंग है, उस रिजल्ट को भी आपके रिजल्ट के बाद देखा जाएगा। एक रिजल्ट जो है आपका मंडी इंस्पेक्टर, आपका रिजल्ट, आपके साथ ही रिजल्ट आना है वो भी मंडी इंस्पेक्टर का।
ठीक है, मंडी इंस्पेक्टर का रिजल्ट आना है, वो आपके एक दो दिन बाद ही रिजल्ट आएगा। मंडी इंस्पेक्टर का जो है वो जेई के रिजल्ट के बाद ही रिजल्ट आएगा। तो ये सारे रिजल्ट जो है अभी रुके हुए हैं। आयोग कोशिश कर रहा है कि इन पर जल्द से जल्द रिजल्ट घोषित करे, परंतु क्या है कि कुछ हमारी भी शर्तें होती है कि हम रिजल्ट घोषित नहीं होने देते। जैसे लेखपाल को लेकर कोर्ट में पहुंच गए तो एक माह का इंस्ट्रक्शन मिल गया है, और फिर mukhya sevika पर स्टे ले लिया गया है संविदा कर्मियों की वजह से, तो ये भी कोर्ट में। तो कुछ एक दो भर्ती जो होती हैं और बहुत सारी भर्तियों पर इस चीज़ का प्रभाव डालती हैं और इससे ही जो है भर्तियां लेट होती हैं। आयोग की भी इसमें कोई कमी नहीं होती है क्योंकि कुछ कमियां हम भी करते हैं, ठीक है। तो ये था आपका रिजल्ट का। अब कुछ बच्चे बहुत सारे बहुत बजे बहुत दिन से परेशान थे, वो बार बार को मतलब मैसेज कर रहे थे कि सर UPSSSC JE के बारे में लाइए। तो हमें उस उन दिनों से हमें कोई भी इसके बारे में जानकारी नहीं थी, तो हमने इसकी जानकारी आपको नहीं दी। जैसे हम आपको अब जानकारी हुई है, हमने आपको तुरंत जो है इससे अवगत कराया है। तो अब घबराना नहीं है, आपका रिजल्ट जो है अभी लंबा इंतज़ार करना पड़ेगा, आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा जब जाकर ये रिजल्ट आपको आएगा। परंतु आपको जो रिजल्ट देखना वो देखना है फरवरी फर्स्ट वीक, ठीक है। और अगर कैसे भी कोई नोटिस आता है तो हम आपके साथ में ज़रूर समक्ष रखेंगे उसको और आपसे उसकी जानकारी पूरी साझा करेंगे। और ये जानकारी आपको कहाँ कैसे मिलेगी, तो अगर जो चैनल पर सब्सक्राइब नहीं है वो चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन ऑन कर लें, जिससे कि आपको हमारे द्वारा मिलने वाले वीडियो का नोटिस सबसे पहले मिले, ठीक है। और शायद आप यूपी ट्रिपल एस सी से अपडेट हो जाओ, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं। देखिए यूपी ट्रिपल एस सी की जानकारी तो बहुत सारे यूट्यूबर देते हैं, परंतु कुछ ऐसे होते हैं कि ठंड हो रही है रजाई में से वीडियो बनाते हैं, कुछ तो ऐसे होते हैं कि बिस्तर में से वीडियो बनाते हैं, उन्हें नहीं पता होता, वो बाहर नहीं जाए होते कि क्या हो रहा है आयोग में, कुछ नहीं हो रहा, बस कुछ भी कर दिया, कुछ भी बना दिया। परंतु कुछ ऐसे लोग होते हैं जो काम करते हैं, ठीक है। हम अधिकांश तुमने देखा होगा हमारी सारी वीडियो जो होती है वो यूपी ट्रिपल एस सी से जुड़ी होती है और हम कोशिश करते हैं कि यूपी ट्रिपल एस से जुड़ी हर एक जानकारी जो है आपको प्रोवाइड कराएं। और इससे बहुत सारे लोग जो है, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो लखनऊ जाने से बच जाते हैं, क्योंकि उनको वह जानकारी जो लखनऊ मिलने वाली है वही जानकारी जो है उनको अपने यूट्यूब माध्यम से ही मिल जाती है, ठीक है दोस्तों। तो अगर आप भी चाहते हैं कि हमारे चैनल से जुड़े रहे जुड़े रहें और आप यूपी ट्रिपल एस से अपडेटेड रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे कि सारे नोटिफिकेशन आपको समय से पहले मिल जाए, ठीक है दोस्तों। जैसे भी कोई जानकारी होती है हम आपको ज़रूर बताते हैं। तो मिलते हैं, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।